उत्राखंड के पर्येटन सचिव दिलीप जावलकर से टूरिजम के विकास और कोरोना काल में इसकी विवस्थाओं को लेकर अपनी उन्हों बात रखी पर्येटन सचिव दिलीप जावलकर से की खास बाचीत उत्राखंड पर्येटन बिभाग के सचिव दिलीप जावलकर साथ हमारे साथ हैं उत्राखंड में किस तरह से पर्येटन का विकास हो रहा है और क्या कुछ नई योजनाएं उत्राखंड में हो रही है इसके बारे में बात करेंगे तो सीधे चलते हैं परेटन सरीप दिलिप जावलकर साब के पास सर बहुत-बहुत स्वागत है एवन टीवी पे आपका पहला सवाल क्या कुछ नया हो रहा है सर ताकि पूरे देश का रुजान उत्राखंड की तरफ देखे और उत्राखंड में लोग आए दिखें महतुपुर्ण बात यह है कि उत्राखंड जैसे बाकी सभी राज्य भी जो है कोरोना से अभी उभर रहे है और हमारे राज्य में भी यही प्रयास मुखिता किया जा रहा है कि कोरोना समन्द में जो डर है जो भय है उसको दूर कर लिया जाए कोरोना कफी हद तक जब तक हमारा immunization प्रक्रिया पूरी नहीं होती है तब तक हमें कोरोना के साथ रहना है लेकिन एक विशिश प्रोटोकॉल का अगर हम लोग पॉलन करते हैं तो उसमें फिर हम लोगों की रिस्क काफी कम हो जाती है हमार यहां पर होटेलियस हो या फिर बाकी परेटन से जुड़े होए सभी हितर समंदी व्यक्ति है इनके द्वारा काफी इस अंदर में अच्छा कारे किया गया है और जिसके चलते हमने देखा कि जब भी यह कोरोना के बाद जब परेटन सामान्य लोगों के लिए जब खुल गया था तो यहां पर बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस रहा है और उसके चलते परेटन विभाग को हम लोग टूरिजम हमारे यहां पर स्पिरिशलिटी और रिलीजन के लिए तो लोग आते ही आते हैं 2019 में कोरोना काल के पहरे का जो वर्श रहा तब हमारे यहां पर रेकॉर्ड ब्रेकिंग यात्रा चली जिसमें 34 लाख से जादा लोगों ने यात्रा करी उस साल में जो इस जगह पर भी जो यात्रा के लिए विजिट करते हैं उनकी संख्या में बहुत बढ़ोतरी हुई है लेकिन हम लोगों को मुख्य रूप से यह देखना है कि जो हमारा यात्रा के उपरांत जो विंटर का सीजन होता है उस भाईयां उस समय में यहां पर कैसे जादा से जा लोग आ जाए क्योंकि वो हमारा वो समय है कि जिस समय उत्राकन बहुत ही सुन्दर दिखता है बहुत ही कंपुलूशन रहता है बहुत सुन्दर दिखता है आपको हिमाचादित शिक्रों का उस समय में बहुत अच्छा दर्शन होता है आपको बहुत पेड़ पोदे हरे भर पर काफित बहर साती है तो इस particular हमारी identity को देखते हुए हमारा प्रयास किया जा रहा है कि इकटूरिजम से related activities एडवेंचर tourism related activities है और wellness related सम्मणित जो गत्वी दिया है उनको हम लोग बढ़ावा दे रहे है और उसके लिए हम लोग investment करने वाले जो व्यक्ति है उनको तो प्रोसाइद करीद दे रहे हैं लेकिन हम ने एक नया पूरा का पूरा एक नया अडवेटिजमेंट कैम्पेंग हम लोग इनी दो तिन प्रोड़क्स के इर्थिकर्थ बना दिये हैं उसको जल्दी हम लोग लॉंच कराएंगे करोना काल में पूरे देश की आर्थिक इस्थिती जो है वो खराब हो गई है उत्तरा खंड के परिपेक्स में बात करें तो पूरा पहाडी प्रदेश है पहाड के लोग छोटी छोटे गाओं में कस्बों में रहते हैं तो उनके गाओं में उनके कस्बों में किस तरह से हम पर बोजगार मिले और हम सिर्फ परियतन सीजन पर ही ना रहें मलकि सालों भर उनका जो है उनको कुछ ना कुछ मिलता रहें यही मुख्य फोकस है अभी हमारी जो गतवीद्या चल रही है उनका और इसका कारण यह है कि हम लोग शहरों से दूर लोग आना चाह रहे हैं कोवीड क चलते भी लोग चाह रहे हैं कि हम लोग कम भीड़वडा के वाली जगह पर जाएं दूसरा बहुत सारी जगह पर वर्क फ्रॉम होम जैसी कंसेट जब से आये है तब से लोग कह रहे हैं कि जहां पर भी हम लोगों को घर के जैसा माहौल मिले लेकिन अच्छी नेटवर्क औ तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम लोगों को जो भी नियोजन करेंगे वह हम लोगों को उस तरीके से जिस तरस के आने वाले चार-पांस साल में एकाद दशक में किस प्रकार के हम लोगों के यहां पर क्लाइंट्स आने के लिए इच्छुक है उसके हिसाब से नियोजन करने की आवशक है आवशकता है उसी को देखते हुए एडविंचर पूर टूरिजम और वेलनेस टूरिजम पर काफी फोकस दिया जा रहा है किस तरह से उत्तराखंड में छोटे-छोटे पॉकट बना करके पूरे देश और दुनिया का नजर उत्तराखंड के उपर दिया जा रहा है कैमरामेन नितिन के साथ चंदन कुमार ज्जा एवन टीवी धहरा दूनिए